हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 28 करेंगे, जो कि class 8 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 25 जनवरी 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। आज की वर्कशीट में हम वर्कशीट के क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो आइए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है बेटा। पूना सार्वजनिक सभा में शब्द सार्वजनिक से आप क्या समझते हैं? तो सार्वजनिक का अर्थ होता है बेटा सभी के लिए, हम इसमें लिखेंगे सभी के लिए और सभी के द्वारा, सभी के लिए और सभी के द्वारा। तो इसका मीनिंग क्या हो जाएगा? सभी के लिए सभी के द्वारा। तो ये फर्स्ट का आंसर हो जाएगा। वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट में किस प्रकार के भारतीयों को प्रभावित किया? तो आइए देखते हैं बेटा, यहाँ पे सेकंड के आंसर में आप लिखेंगे, ये जो दिया गया है ये हो जाएगा answer number second. Question number third देखते हैं क्या कहा गया है। इल्बर्ट बिल क्या था, इसे वापस क्यों लिया गया? तो बेटा देखो यहाँ पे दिया गया है आंसर नंबर थ्री, तो आप यहाँ पे लिखेंगे आंसर नंबर थ्री। यहाँ से भारतीय जज अठारह सौ तिरासी में पारित भारतीय जज अंग्रेज या यूरोपीय लोगों की न्यायिक सुनवाई कर सकते थे, लेकिन अंग्रेजों ने विरोध करने पर सरकार को वापस लेना पड़ा। ठीक है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप आंसर नंबर थ्री कर देंगे। ठीक है, अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। आपके विचार में इन तीनों कानूनों में से किस कानून ने भारतीयों को सबसे अधिक प्रभावित किया होगा और अपने पक्ष में उत्तर दीजिए। तो बेटा अपने पक्ष में आपको क्या लगता है? तो देखो इसके आंसर लिख, इसका आंसर लिख सकते हैं इल्बर्ट बिल। क्यों? क्योंकि इसके अंदर भारतीय जज को अंग्रेज और यूरोपीय लोगों की सुनवाई कर सकते थे इस बिल के अंदर। तो शायद ये मुझे लगता है, अगर आपको इसमें कुछ और लगता है तो आप वो भी यहाँ लिख सकते हैं। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। Thank you.